आपकी उम्र की सारी औरतें मर गईं, आप क्यों नहीं मरती? कब तक हमारा खून चूसने वाली हो? विमला गुस्से से अपनी सास को कहती है, बहू मैं तो हर दिन भगवान से मौत मांग रही हूँ, अब और मैं क्या करूँ? ऐसा कह के वह रोते हुए ऊपर के कमरे में चली जाती है। ओ जी कान खोलकर सुन लो, अब इस घर में एक तो मैं रहूंगी या फिर आपकी माँ। चिंता क्यों करती हो, मैं कल ही उसे गांव छोड़ आता हूँ। ऐसा कहकर बिरजू अपनी बूढ़ी माँ को गांव छोड़ने के बहाने एक सुनसान सड़क पर छोड़कर भाग जाता है। बेटा ऐसा मुझे छोड़कर मत जाओ, ऐसा कहकर वह रोने लगती है। अगले दिन बिरजू के घर उसके काका जी आते हैं। वह बहुत बड़े डॉक्टर थे और आमिर आदमी थे। वह बिरजू से कहते हैं, भाभी कहाँ है? तब बिरजू डरकर कहता है, वह गांव गई है। काका जी गुस्से में पानी का ग्लास जमीन पर फेंक कर कहते हैं, गांव गई या तुम सड़क पर छोड़ आए? बिरजू डर जाता है। तब काका जी बाहर से बूढ़ी माँ को घर ले आते हैं और बिरजू से कहते हैं, तुम्हारी माँ की आंख क्यों नहीं है? जानते हो तुम छोटे थे तब तुम छत से नीचे गिरे थे और तुम्हारी आंख फूट गई थी। तब तुम्हारी इस माँ ने अपनी आंख तुम्हें दी। यह सुन बिरजू काफी रोने लगता है।